नमस्कार दोस्तों, मैं एडवोकेट रविंद्र एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे और आपके अपने YouTube channel fight the law. इस वीडियो को लाने का मेरा सिर्फ एक ही मकसद यही रहा है कि आपको आपके अधिकारों के बारे में बताना, आपको आपका स्वयं का वकील बनाना। क्यों? क्योंकि आप इतना सा जान लीजिए कि स्वयं का वकील बनने के लिए किसी भी प्रकार के डिग्री की या किसी अन्य दस्तावेज की कोई आवश्यकता नहीं होती। दस्तावेज की आवश्यकता तब पड़ती है जब आप किसी अन्य व्यक्ति के अधिकारों के लिए आप स्वयं लड़ते हैं। आप यदि अपने अधिकारों के खिलाफ लड़ रहे हैं तो आपको डिग्री की आवश्यकता ना तो कोर्ट रूम के अंदर होती है और ना ही समाज में। इसलिए आपके लिए ये अधिकार जो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, इनको जानना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है। और इस सेशन को शुरुआत करने से पहले मैं आपको एक बार बता देना चाहता हूँ, ये अधिकार आपके दैनिक जीवन में ही नहीं, आपके नॉलेज को बढ़ाने में और किसी अन्य व्यक्ति को सही राय देने में भी काम आने वाले हैं। इसलिए अपने अधिकारों को जान लीजिए। क्या आप जानते हैं कानून में जो भी अधिकार आपको प्रोवाइड करवाए गए हैं ये किस लिए है? ये इतने सारी किताबें, इतने सारे जो भी दस्तावेज हैं, ये किसके लिए है? ये आपके लिए है। इनको जानने का अधिकार किसका है? ये भी आप ही का अधिकार है। यदि आप अपने अधिकारों के प्रति, अगर अपने अधिकारों के प्रति आप सतर्कता ना दिखाएंगे, इनको जानने का प्रयास ना करेंगे, तो जो भी इतना सब कुछ लिखा हुआ है, ये सब जो भी इतनी सारी नॉलेज कहीं इंटरनेट के माध्यम से, कहीं कॉपी किताब, कहीं बुक्स वगैरह में, कहीं भी बहुत जगह ज्ञान तो कहीं भी मिल सकता है। ये सिर्फ आप ही के लिए है, इसलिए इसलिए इन अधिकारों को जानने का प्रयास कीजिए। तो आइए आप और हम मिलकर इस सेशन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि जो भी अधिकार हैं, ये सारे अधिकार आपके कानून से रिलेटिव हैं और इन अधिकारों के माध्यम से आपको समाज में एक ऊंचा दर्जा मिलने वाला है। क्यों? जिसके पास ज्ञान होता है उसी का समाज में सम्मान होता है। इतना बस आप जान लीजिए। तो आइए आपके लिए पहला जो अधिकार लेकर आया हूं मैं, वो है सीआरपीसी। सीआरपीसी की धारा, सीआरपीसी की धारा 50। सीआरपीसी की धारा 50, यदि किसी पुलिस अधिकारी द्वारा आपको गिरफ्तार किया जाता है, क्या बोला हमने? जिस तरह किसी पुलिस अधिकारी द्वारा आपको यदि गिरफ्तार किया जाता है तो आप उससे गिरफ्तारी का कारण जान सकते हैं कि सर आपने मुझे किस आरोप में या किस आरोप के ऊपर मेरे को गिरफ्तार किया गया, किस आदेश के तहत आपने मेरी गिरफ्तारी को किया गया है, ये आप उससे जान सकते हैं। और पुलिस अधिकारी का भी यही फर्ज बनता है कि पुलिस अधिकारी आपको संतुष्टि भरा जवाब जरूर दे। आइए अगले अधिकार के बारे में बात करते हैं, नंबर टू। इसको कहा जाता है सीआरपीसी की धारा छियालीस के तहत किसी भी महिला को किसी भी महिला को महिला पुलिस अधिकारी द्वारा ही गिरफ्तार किया जा सकता है। यह सीआरपीसी की धारा 46 के तहत प्रावधान किया गया है। आइए तीसरी धारा की बात करते हैं। तीसरी धारा के अंतर्गत हम देखने वाले हैं किसी भी पुलिस अधिकारी किसी भी महिला को सूर्य अस्त के सूर्य उदय से पूर्व और सूर्य सूर्य अस्त के पश्चात गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। ये कानून में स्पष्ट प्रावधान किया गया है धारा 46 के तहत। यदि किसी भी महिला को गिरफ्तारी करना जरूरी है तो उसके लिए विशेष आदेश लाना बेहद ज़्यादा जरूरी है। आइए इसके बारे में एक और अधिकार के बारे में जानते हैं। अधिकार नंबर फोर। अधिकार नंबर फोर क्या है? यदि किसी असंज्ञेय मामले में आपके ऊपर ऐसे अपराध का आरोप लगाया गया है जो असंज्ञेय अपराध है तो उस मामले में आपकी गिरफ्तारी नहीं की जाएगी। यदि किसी पुलिस अधिकारी द्वारा आपकी गिरफ्तारी की जाती है तो आपको अधिकार जानने का है, अधिकार है, आपको ये जानने का अधिकार है कि किस बिना पर आपको अरेस्ट किया जा रहा है। और यदि आपके खिलाफ एक जनरल नॉलेज की बात यह भी है कि यदि आपको संज्ञेय संज्ञेय अपराध के आरोप में यदि आपकी गिरफ्तारी की जा रही है तो ये एक तरह से जायज़ है। क्यों? क्योंकि संज्ञेय एक घिनौने अपराध की श्रेणी में आता है जिसमें आपको बिना वारंट के भी गिरफ्तार किया जा सकता है। धारा फोर के तहत आपको वारंट देखने का अधिकार भी है। आइए अगले अधिकार के बारे में जानते हैं। धारा सीआरपीसी की धारा सीआरपीसी की धारा 41, सीआरपीसी की धारा 41 41 के तहत यदि किसी पुलिस अधिकारी द्वारा आपकी गिरफ्तारी की जाती है तो आपको अरेस्ट मेमो देख बनवाने का अधिकार भी है। क्या आप जानते हैं अरेस्ट मेमो क्या होता है? अरेस्ट मेमो एक तरह से एक दस्तावेज होता है जो कानूनी रूप में अरेस्ट मेमो के नाम से जाना जाता है। जब भी आपकी गिरफ्तारी की जाती है उस पुलिस अधिकारी द्वारा आपके सामने या फिर किसी वरिष्ठ व्यक्ति के द्वारा के सामने इस अरेस्ट मेमो को बनवाया जाता है और जिस समय और जिस दिन आपकी गिरफ्तारी की जाती है उसकी तारीख और पर्टिकुलर समय उसमें निर्धारित किया जाता है। आइए अगली धारा की बात करते हैं, आपके अगले अधिकार को जानने का प्रयास करते हैं। सीआरपीसी की धारा सीआरपीसी की धारा 50। यदि किसी व्यक्ति किसी पुलिस अधिकारी द्वारा आपको गिरफ्तार किया जाता है तो आपके परिवार को इन्फॉर्म करना, आपके परिवार को सूचना देना उस पुलिस अधिकारी का कर्तव्य होता है। यदि आप जिस आपके परिवार को नहीं, जिस व्यक्ति के बारे में भी आप पुलिस अधिकारी को बताएंगे, पुलिस अधिकारी उस व्यक्ति को सूचना दे देगा। सूचना देने का अधिकार पुलिस अधिकारी को होता है, वो किसी भी माध्यम से उस व्यक्ति तक आपकी गिरफ्तारी की सूचना पहुंचा देता है। आइए आप, आप ही के अगले अधिकार के बारे में बात करते हैं।
सीआरपीसी की धारा 55 सुरक्षा, सीआरपीसी की धारा 55 के तहत आपकी सुरक्षा और आपके स्वास्थ्य का ध्यान रखना। जिस भी कस्टडी में आप, जिस भी पुलिस अधिकारी की कस्टडी में आप होते हैं, उसकी ये जिम्मेदारी होती है कि वो आपकी सुरक्षा करे और आपकी हेल्थ का भी ध्यान रखे। ये एक पुलिस अधिकारी का कर्तव्य होता है। इसलिए आपको यदि अभी रक्षा में है तो आपको आपकी सुरक्षा और आपके हेल्थ से संबंधित कोई भी समस्या के बारे में सोच या विचार करने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये जिम्मेदारी पुलिस अधिकारी को दी गई है जिसकी अभिरक्षा में आप होते हैं। आइए इसी के साथ आपके अगले अधिकार को जानने का जान जानने का प्रयास करते हैं, आपको समझाने का प्रयास करते हैं। अगली धारा के बारे में हम जानना चाहते हैं 41 धारा 41 के तहत। धारा 41 के तहत जब भी किसी पुलिस अधिकारी द्वारा आपको गिरफ्तार किया जाता है और गिरफ्तार करने के बाद आपसे पूछा जाता है कि यदि आप किसी पुलिस अधिकारी से कोई परामर्श लेना चाहते हैं, किसी प्रकार की राय लेना चाहते हैं और जिस जिस भी वकील का आप नाम लेंगे, पुलिस अधिकारी द्वारा उस वकील को सूचित कर दिया जाता है और उस वकील को आपसे मिलने की अनुमति भी प्रदान कर दी जाती है। इसलिए यह भी आपका अधिकार है, इसे याद रखने की कोशिश कीजिएगा। आइए आपके अगले अधिकार के बारे में बात करते हैं। आपका अगला अधिकार है सीआरपीसी की धारा 57, धारा सत्तावन। धारा सत्तावन के तहत इसमें यह प्रावधान किया गया है कि सीआरपीसी की धारा सत्तावन में किसी भी पुलिस अधिकारी द्वारा, किसी भी पुलिस अधिकारी द्वारा किसी भी व्यक्ति को 24 घंटे के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है, चाहे वह अपराध संज्ञेय प्रकृति का हो या असंज्ञेय प्रकृति का हो। यह पुलिस अधिकारी का कर्तव्य होता है मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना। 24 घंटे 24 घंटे जब तक, जब उसकी गिरफ्तारी की जाती है तब से और यात्रा में जो समय लगता है उसे निकालकर 24 घंटे की अवधि को देख लिया जाता है और 24 घंटे से ज़्यादा किसी भी व्यक्ति को थाने में नहीं रखा जाएगा। यह सीआरपीसी की धारा सत्तावन के तहत, सत्तावन में यह प्रावधान किया गया है 57। आइए आपके अगले अधिकार को जानते हैं। सीआरपीसी, सीआरपीसी की धारा चौवन, इसमें क्या प्रावधान किया गया है? यदि आप आपका मेडिकल चेकअप करवाना चाहते हैं तो इसमें आपको अधिकार दिया गया है कि आप अपना मेडिकल चेकअप करवाएं। इसमें मजिस्ट्रेट को इस बार, इस बात की सूचना हो जाती है कि जिस भी पुलिस अधिकारी की कस्टडी में आप थे, जिस भी पुलिस अधिकारी की अभिरक्षा में आप थे, उसके द्वारा यदि आपके ऊपर मारपीट की जाती है, इसके बारे में सूचना मजिस्ट्रेट को लग जाती है, या किसी भी प्रकार की कोई भी बीमारी हो, किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या हो आपको, इसके बारे में मजिस्ट्रेट को पता लग जाता है आपकी रिपोर्ट को देखकर। इसी के अलावा ये कुछ बेसिक प्रोविजंस है जिनके बारे में आपने जाना, और इसके बारे इसके साथ ही अब हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कुछ विशेष प्रावधान जो भी आपके लिए जानना बेहद ज़्यादा जरूरी है। क्यों? क्योंकि समाज में आपको नहीं पता कि किस प्रकार का अपराध होने वाला है। जरूरी नहीं कि आपके इन्हीं इन्हीं अधिकारों का उल्लंघन हो, आपके साथ कुछ ऐसी भी वारदात हो सकती है जो जरूरी है। तो आइए इसके साथ जानते हैं। यदि आप किसी भी थाने में एफआईआर दर्ज करवाने के लिए जाते हैं, कोई भी छोटा मोटा अपराध हो, किसी भी प्रकार का अपराध अपराध होता है, चाहे छोटा हो या बड़ा, यदि आप किसी भी पुलिस थाने में किसी भी अपराध की इत्तला देने के लिए किसी भी एफआईआर के चलते आप जाते हैं इस एफआईआर करवाने के लिए, और पुलिस अधिकारी द्वारा आपको मना कर दिया जाता है एफआईआर करने को, तो आप क्या करेंगे? क्या सीधे घर चले जाएंगे? क्या करेंगे? आपका पहला कदम क्या होगा? आपका पहला कदम यह होगा, किसी भी वरिष्ठ पुलिस अधिकारी को आप एसपी ऑफिस भी जाकर उस पुलिस अधिकारी की शिकायत भी करवा सकते हैं और एसपी को अपनी शिकायत भी बता सकते हैं। किस तरह कि सर मुझे यह प्रॉब्लम है और जिस पुलिस अधिकारी के पास मैं गया था उन्होंने स्पष्ट शब्दों में मुझसे मना कर दिया और मेरी एफआईआर दर्ज नहीं की गई। आपसे मैं दरखास्त करता हूं कि उस पुलिस अधिकारी के साथ, उस पुलिस अधिकारी के खिलाफ आप कार्रवाई शुरू कीजिए और मुझे अपना अधिकार दिलवाइए। तो एसपी अपने जो भी निर्देशानुसार अपना कार्य करता है और आपको विशेषतः आपके अधिकार का पालन जरूर होगा। जिस अधिकार का आपके साथ उल्लंघन हुआ है उसका पालन जरूर किया जाएगा। आइए अगले अधिकार के बारे में बात करते हैं। ये बात हुई आईपीसी की 166, इसके बारे में जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको पुलिस अधि-, पुलिस अधिकारी के दुर्व्यवहार के बारे में बताया, अपने कर्तव्य से विपरीत कार्य करने के बारे में बताया। आइए कुछ समाज में चलने वाले कुछ अपराधों के बारे में। यदि आप किसी रास्ते पर जा रहे हैं और किसी अन्य व्यक्ति द्वारा आपके साथ गाली गलौज की जाती है तो इसमें भी आपका अधिकार बनता है। किसी व्यक्ति द्वारा आपके चाटा मार दिया जाता है, लात मार दी जाती है, इसके ऊपर भी आपका अधिकार बनता है। क्यों? क्योंकि आपके अधिकारों का हनन हुआ है। क्या आप जानते हैं यदि किसी व्यक्ति ने आपको चाटा मारा, आप क्या करेंगे? आप भी उसे चाटा मारेंगे, आप भी कानून को हाथ में लेंगे, आप भी अपराध करेंगे? नहीं।
आप कानून का इस्तेमाल करेंगे। इस कलम में बेहद ज़्यादा ताकत होती है, बहुत ताकत होती है इस कलम में, इसलिए आप कलम कम कलम का इस्तेमाल करेंगे। क्यों? क्योंकि हाथ से भी ज़्यादा ताकत होती है इस कलम में। इसलिए यदि किसी व्यक्ति द्वारा आपको चाटा मारा जाता है, ऑफेंस अपराध है ये, 323 के तहत ये एक अपराध की श्रेणी में आता है। आईपीसी की धारा, आईपीसी की धारा 323, इसके तहत एक अपराध है और इसमें सजा का प्रावधान भी है और गिरफ्तारी का प्रावधान भी है। आइए कुछ और बात करते हैं। यदि किसी व्यक्ति द्वारा आपके साथ गाली गलौज की जाती है या किसी प्रकार का दुर्व्यवहार किया जाता है, अपशब्द बोले जाते हैं आपको, या किसी भी अन्य प्रकार से आपके मन को आपके ऐसी बातें बोली जाती है जिससे आपका मन दुखी हो या गाली गलौज हो, आपके मानहानि हो, तो इस केस में भी आपके पास प्रावधान किया गया है। आप आईपीसी की धारा 504 504 के तहत आप उस व्यक्ति को दंड भी दिलवा सकते हैं, जुर्माने का भी प्रावधान है, ये आपका अधिकार है। आइए इसी के साथ बात करते हैं आईपीसी की धारा 506। क्या आप जानते हैं आईपीसी की धारा 506 क्या है? जब आप जा जब आप कहीं रास्ते में जाते हैं या कहीं पर भी हों, किसी व्यक्ति द्वारा आपको धमकाया जाता है, किस तरह, मैं तेरे साथ ऐसा कर दूंगा, मैं तेरे साथ वैसा कर दूंगा, मैं तुझे जान से मार दूंगा, या किसी भी संपत्ति से रिलेटिव मैं तेरी बाइक चोरी करवा दूंगा, मैं तेरी बाइक को तोड़ दूंगा, फोड़ दूंगा, किसी भी प्रकार की यदि आपको धमकी दी जाती है, वह एक अपराध होता है, वह एक ऑफेंस होता है आईपीसी की धारा 506 के तहत। क्या आप जानते हैं? इसके अलावा कुछ और भी अधिकार हैं जिनके बारे में आपको जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। यदि आप जान लीजिए किसी भी संज्ञेय या असंज्ञेय अपराध के मामले में आपको पुलिस अधिकारी द्वारा गिरफ्तार किया जाता है, हालांकि आप पुलिस अधिकारी के साथ बदतमीजी ना करेंगे इतना मैं उम्मीद करता हूं आपसे। पुलिस अधिकारी द्वारा जिस भी प्रकार के आपसे सवाल जवाब किए जाएंगे आप उनको सही सही जवाब देने का देने की कोशिश करेंगे और आपको देना भी चाहिए। क्यों? क्योंकि जिस भी पुलिस अधिकारी को उसके कर्तव्य में जो भी उसके कर्तव्य का पालन करने में यदि आप अवहेलना डालेंगे या किसी प्रकार की बाधा डालेंगे तो यह कार्य एक अपराध है। यदि आपने किसी भी प्रकार का अपराध नहीं किया, या भी हो सकता है कि आपकी आपसे पूछताछ किसी गवाह के रूप में हो, इसलिए आपको डरने वाली कोई बात नहीं है। पुलिस अधिकारी द्वारा जो भी सवाल आपसे पूछे जाते हैं आपको उनका सही सही जवाब देना जरूरी होता है। कानून में इसका भी प्रावधान किया गया है।
लेकिन यदि पुलिस अधिकारी द्वारा आपको थाने ले जाया जाता है और आपसे सवाल जवाब करने के साथ साथ आपके साथ मारपीट भी की जाती है, जैसे यदि पुलिस अधिकारी द्वारा आपको चाटा मारा जाता है, लात मारी जाती है या किसी लकड़ी से आपके ऊपर प्रहार किया जाता है, पुलिस अधिकारी द्वारा ये एक अपराध किया जाता है। पुलिस अधिकारी धारा तीन सौ, तीन सौ तीस के तहत आईपीसी की आईपीसी की धारा 330 के तहत यह अपराध करता है। यदि किसी व्यक्ति को बिना आदेश के उसके हाथ लगाना, उसे चाटा मारना, लात मारना, किसी डंडे या किसी अन्य वस्तु से उस पर प्रहार करना, यह पुलिस अधिकारी को द्वारा एक अपराध किया जाता है धारा 330 के तहत। इसमें पुलिस अधिकारी को सात वर्ष तक की सजा का प्रावधान है। पुलिस अधिकारी को आप सात वर्ष तक का तक की सजा भी दिलवा सकते हैं और जुर्माने का भी प्रावधान किया गया है। आइए किसी एक और इसी से संबंधित धारा के बारे में बात करते हैं, डबल थ्री वन, तीन सौ इकतीस के बारे में। यदि पुलिस अधिकारी द्वारा आपको एक ऐसी हानि कारित कर दी जाती है जो पूछताछ के दौरान हो, जैसा कि हमने जाना 330 के बारे में, इसमें तो केवल आपको एक चाटा मारना, एक लात मारना, जैसे कि किसी डंडे या उससे प्रहार करना नॉर्मल, जिसमें आपको क्या है जरा सा दर्द हो पर परंतु आपकी मानहानि हुई है तो इसके बारे में, पर परंतु इसमें 331 में यदि किसी व्यक्ति द्वारा डंडे से प्रहार किया जाता है और आपका हाथ टूट जाता है या किसी ऐसी जगह लगती है जो आपके लिए गंभीर चोट कारित कर सकती है, या किसी पुलिस अधिकारी द्वारा यदि आपको चाटा मारा जाता है और चाटा इतनी जोरदार मारा जाता है कि जिससे आपके दांत तक दांत भी टूट सकते हैं, आपकी नाक से खून आ सकता है या आप एक कान से बहरे भी हो सकते हैं। यदि इस प्रकार का कोई भी घाव आपके शरीर पर होता है जो जांच के द्वारा पता लगाया जाता है तो पुलिस अधिकारी को धारा 331 के तहत आप 10 साल का दंड भी दिलवा सकते हैं। क्या आज, आज से पहले आपको इन सभी के बारे में पता था? क्या आप इनके बारे में जानते थे? यदि आप इनके बारे में जानते थे तो ये एक अच्छी बात है, और अगर ना जानते हो तो इन सभी बातों को आप जान लीजिए। क्यों? क्योंकि सामाजिक जीवन में आप भी रहते हैं और उसी सामाजिक जीवन में मेरा भी रहना है। तो ये धारा कब आपके काम आ जाए, कब आपके, आप किसी को राय देने के लिए इनका उपयोग करें, इसीलिए ये आपके लिए जानना जरूरी है। और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने का प्रयास करें ताकि आपसे संबंधित कोई भी व्यक्ति, आपका परिवार, आपके परिवार से रिलेटिव हो, आपका दोस्त हो, किसी भी अन्य प्रकार का व्यक्ति हो, इन अधिकारों को जाने। क्यों? क्योंकि ये अधिकार आपको आपके स्वयं का वकील बनाएंगे। और आपको मैंने वीडियो के शुरुआत में बताया, स्वयं का वकील बनने के लिए किसी भी प्रकार की डिग्री की आवश्यकता नहीं होती। मैं एडवोकेट रविंद्र, अब दीजिए मुझे इजाज़त, फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।